हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप 2020 वाला नेट या जेआरएफ का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर Sociology के लिए यहाँ पर आपको काफ़ी मदद मिलेगी। नेट एग्ज़ाम के अलावा अगर आप Sociology से पीजीटी सेट या फिर हायर एजुकेशन से जुड़ा हुआ एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर subscribe कर लीजिएगा। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस एंड आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में एनवायरनमेंट से जुड़े हुए क्वेश्चंस, जिनमें कि आप लोग पहले वाली अगर आपने वीडियो देखी होगी उसमें क्योटो प्रोटोकॉल से रिलेटेड हम लोगों ने क्वेश्चंस देखे थे कुछ, और उस आज वीडियो में भी उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखने के बाद हम लोग जलवायु परिवर्तन के परिप्रेक्ष्य में हम लोग भारत की जो कार्य योजना चल रही हैं इनके बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण इनमें से किससे शुरू हुआ? क्योटो प्रोटोकॉल, अर्थ शिखर सम्मेलन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल या फिर जी एट शिखर सम्मेलन। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्योटो प्रोटोकॉल हो जाएगा। कार्बन क्रेडिट का जो दृष्टिकोण है, है ना, कार्बन क्रेडिट ये जो परियोजना थी या ये प्रोटोकॉल किससे शुरू हुआ था? क्योटो प्रोटोकॉल से। तो यहाँ पर हम फर्स्ट का राइट आंसर की बात करें तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, जो कार्बन प्रोटोकॉल है इसके द्वारा ही पर्यावरण में जो कार्बन उत्सर्जन है इसको कम करने के लिए क्या किया गया था? कार्बन क्रेडिट प्रणाली लागू की थी। ठीक है, याद रखिएगा क्योटो प्रोटोकॉल के तहत ही पर्यावरण में जो कार्बन उत्सर्जन है इनको कम करने के लिए कार्बन क्रेडिट प्रणाली लागू की गई थी। और इसमें अगर हम बात करें तो कोई देश वह अपने जो वहाँ के उद्योग हैं उनके अनुसार अगर बात करें तो उस देश के द्वारा जो किया जाने वाला अधिकतम कार्बन उत्सर्जन है उसका निर्धारण करता है, और किसी देश या समूह को उसके निर्धारित अधिकतम कार्बन उत्सर्जनों में से प्रति मीट्रिक टन की कटौती करने करने पर क्या दिया जाता है? एक कार्बन क्रेडिट प्रदान किया जाता है। और ये जो कार्बन क्रेडिट दिया जाता है या क्रय विक्रय उसकी उस समय उस जो मार्केट का वैल्यू है, मार्केट में जो बाज़ार में जो मूल्य है उसके अनुसार वो कार्बन क्रेडिट प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये याद रखिएगा। और ये कब से किसके अंतर्गत शुरू हुआ था? तो ये क्रोटो जो आपका जो क्योटो प्रोटोकॉल है उसके अंदर ये शुरू हुआ था आपका कार्बन क्रेडिट। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। आगे देखते हैं, सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का पहला देश है जिसने भूमंडलीय तापन के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने के का जो प्रस्ताव है ये रखा था? ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, जापान या फिर न्यूजीलैंड। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर न्यूजीलैंड हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कार्बन कर की बात करें तो यह उन ऊर्जा स्रोतों पर लगाने वाला कर होता है जिसमें जो कि वातावरण में जो कार्बन हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है उसका उत्सर्जन करते हैं और ये जो है प्रदूषण कर का ही एक क्या है एग्जाम्पल है। यहाँ पर ये याद रखिएगा, ये जो कार्बन टैक्स है ये क्या है, प्रदूषण कर का ही एक उदाहरण है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो स्वीडन, फिनलैंड, नीदरलैंड और जो नॉर्वे है ये सब कार्बन टैक्स लगा चुके हैं। लेकिन अगर हम पहले देश की बात करें, सबसे पहले किसने प्रस्ताव रखा था लगाने का, तो न्यूजीलैंड है। ठीक है, तो यहाँ पर ये आप याद रखेंगे। सेकंड का यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी करने के लिए 2019 में कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की थी? ठीक है, किस देश ने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी के लिए 2019 में कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की? थाईलैंड, चीन, सिंगापुर या फिर मलेशिया। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? सिंगापुर हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। कब करता है? 2018 में। ठीक है, फरवरी 2018 में सरकार ने घोषणा की थी कि यह अपने जो ग्रीन हाउस गैस है उसके उत्सर्जन में कटौती करने के लिए 2019 से, ठीक है, यह घोषणा 2018 में ही कर देता है और कहता है कि वह अपने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी करने, कटौती करने के लिए 2019 से एक कार्बन टैक्स को लागू करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है 2019। ठीक है, आपका कब हो जाएगा? आ, क्या आ, थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, सिंगापुर। ठीक है, आगे देखते हैं, भारत की जलवायु पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई थी। भारत की जलवायु पर अगर हम बात करें तो प्रथम राष्ट्रीय जो क्रिया है, ये जो योजना है कब प्रकाशित हुई थी? 2008 में, 2012 में, 2014 में या फिर 2015 में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, 2008 हो जाएगा। ठीक है, जून 2008 में उस समय कौन था पीएम? हमारे यहाँ प्रधानमंत्री मनमोहन जी थे और इन्होंने ही जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना को मंजूरी दी थी, जारी किया था। ठीक है, तो आप पीएम याद रखेंगे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, और कब किया था ये? जून। ठीक है, जून 2008 में। ठीक है, फोर्थ का यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार की, निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना के आठ मिशन में सम्मिलित नहीं किया गया था? सौर शक्ति, आणविक ऊर्जा, अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन या फिर वनोरोपण। तो यहाँ पर आपका फिफ्थ का राइट आंसर हो जाएगा आणविक ऊर्जा। ये हमारे जो जलवायु कार्य योजना के आठ मिशन हैं जो कि भारत सरकार के द्वारा निर्धारित किए गए थे, उनमें से ये आठ में से एक जो आणविक ऊर्जा है ये नहीं था, बाकी की सौर शक्ति, अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन और वन रोपण ये थे। ठीक, 30 जून 2008 की बात करें तो जलवायु परिवर्तन पर भारत की राष्ट्रीय कार्य योजना का शुभारंभ किया गया था। भारत की जो राष्ट्रीय बात करें कार्य योजना है, इसका शुभारंभ कब से किया गया है? 30 जून, ठीक है, याद रखिएगा 30 जून 2008 से। ठीक, और इस राष्ट्रीय कार्य योजना में 8 राष्ट्रीय मिशन रखे गए थे और उनमें से एक ये आणविक ऊर्जा नहीं है, बाकी की ये 3 है। ठीक है, तो फिफ्थ का यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। सिक्स्थ क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय जो कार्य योजना है कब लोकार्पित की गई थी? तो अभी आप लोगों को बताया गया क्या हो जाएगा, 2008 हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर एट्थ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एट्थ हो जाएगा। ठीक है, जलवायु परिवर्तन पर भारत की क्या थी? ये प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना थी जिसे 30 जून 2008 में क्या किया गया था, लागू किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या था लागू करने का? जो जलवायु परिवर्तन का जो, जो प्रभाव बढ़ रहा है उसके जो उसका दुष्प्रभाव हमारे सामने देखने को मिल रहा है उसको कम करना है। और अगर हम बात करें जलवायु परिवर्तन के कारण कहाँ कहाँ देखने को मिल रहा है हमें प्रभाव, कृषि पर पड़ रहा है, खाद्य सुरक्षा को खतरा पहुँच लग रहा है, ठीक है, समुद्री जल जो स्तर है वो बढ़ रहा है, प्राकृतिक आपदाओं की तीव्रता हो रही है, ठीक, और प्रजातियाँ क्या हो रही हैं, लुप्त हो रही हैं, ये सब हमें प्रभाव देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय हरित मिशन भारत निम्नलिखित में से किस राज्यों में मौजूदा वनों का घनत्व में सुधार करने के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा शुरू की गई राष्ट्रीय हरित मिशन? ठीक है, तो झारखंड, मध्य प्रदेश, इन दोनों राज्यों में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, झारखंड हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना जो है इसके तहत जो 8 मिशन थे रखे गए उनमें से एक मिशन राष्ट्रीय हरित भारत मिशन है। ठीक है, राष्ट्रीय हरित भारत मिशन है और वनों के यह उस प्रभाव को स्वीकार करता है जिसका कि जलवायु परिवर्तन शमन, वन पर निर्भर समुदायों की खाद्य सुरक्षा, जल सुरक्षा, जैव विविधता के साथ साथ संरक्षण और आजीविका पर जो सुरक्षा है उसके ज़रिए पर्यावरण को क्या करना है, बेहतर बनाना है। ठीक है, और अक्टूबर 2015 को राष्ट्रीय ग्रीन इंडिया मिशन की जो राष्ट्रीय कार्यकारी परिषद है इसकी जो सेकंड बैठक हुई थी उसमें देश के जो 4 राज्य थे, जिसमें आप याद रखेंगे कौन से स्टेट थे, पहला था आपका मिजोरम, दूसरा था मणिपुर, तीसरा क्या था केरल और चौथा क्या था आपका झारखंड था। ठीक है, इन्होंने जो है प्रस्तावित जो संभावित योजना थी उसके संचालन की जो है क्या की थी, वार्षिक इन लोगों ने मंजूरी दे दी थी। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सेवन का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एट्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना के आठ मिशनों में शामिल नहीं है? सौर शक्ति, वनीकरण, नाभिकीय शक्ति या फिर अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, नाभिकीय शक्ति हो जाएगा, ये नहीं है, ठीक है, बाकी के तीन हैं। भारत अभी आप ऐसे ही रिलेटेड एक क्वेश्चन ऊपर भी आया था, भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन जो कार्य योजना है उसमें क्या है, आठ राष्ट्रीय मिशन है, ठीक, उसमें देख लीजिए कौन कौन सा है, सौर शक्ति है, वनीकरण और अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन है, ठीक है, वनीकरण तथा अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन, राष्ट्रीय सौर मिशन, राष्ट्रीय हिमालय परिप्रणाली परीक्षण मिशन, ठीक है, राष्ट्रीय हिमालय परिप्रणाली परीक्षण मिशन, राष्ट्रीय सतत पर्यावास मिशन, ये हैं। और नाभिकीय इसमें शक्ति क्या है, नहीं है, ठीक है। एक बार फिर से देख लीजिए जो आठ मिशन है वो कौन से हैं, सौर शक्ति, वनीकरण तथा अपशिष्ट से वनीकरण हो गया, फिर अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन, राष्ट्रीय सौर मिशन, राष्ट्रीय हिमालयी परिप्रणाली परीक्षण मिशन और राष्ट्रीय सतत पर्यावास मिशन, ठीक है, ये आठ मिशन है। यहाँ पर एट्थ का क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ये नहीं है। नाइन्थ क्वेश्चन है, किसके सहयोग से, किसके सहयोग से झारखंड राज्य जलवायु केंद्र स्थापित कर दिया गया? ठीक है, किसके सहयोग से झारखंड राज्य में जलवायु केंद्र स्थापित कर दिया गया है? विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, ठीक है, या फिर एमनेस्टी इंटरनेशनल, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यू एन डी पी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका क्या हो जाएगा, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम हो जाएगा यू एन डी पी के द्वारा। इसके सहयोग से झारखंड में रा-, झारखंड राज्य में जलवायु केंद्र स्थापित किया गया है, ठीक है। जो झारखंड है यहाँ पर यूएनडीपी की सहायता से क्या है, ज-, राज्य जलवायु परिवर्तन केंद्र को स्थापित किया गया। अब ये जो जलवायु परिवर्तन है इस पर राज्य सरकार को क्या करती है, परामर्श देती है। और इसके कुछ जो कार्य हैं वो देख लीजिए। विभिन्न हितधारकों यानी जो जलवायु परिवर्तन है इससे संबंधित ज्ञान सामग्री का क्या करना है, उसका निर्माण करना है। और इसके अलावा जलवायु परिवर्तन से संबंधित जो समस्याएँ हैं उन पर कार्य कर रहे अन्य जो संगठन हैं उनके साथ क्या करना है, नेटवर्क को बनाए रखना है, नेटवर्क बनाना है। एंड थर्ड जो कार्य है इसका, जन जागरूकता बढ़ाने के साथ सरकारी अधिकारियों की क्षमता विकास में क्या करना है, सहयोग करना है। तो यहाँ पर नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। टेंथ है, निम्नलिखित में से किस देश में विश्व के तापमानों पर आंकड़े इकट्ठा करने के लिए वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित नहीं किया गया है? ठीक है, अल्जीरिया, ब्राज़ील, केन्या या फिर भारत। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर टेंथ का भारत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, भारत। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, क्या हो जाएगा, भारत हो जाएगा। ठीक है, वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशनों की संख्या अगर हम बात करें वर्तमान में क्या है, इकतीस है। उसमें कहाँ कहाँ है, अल्जीरिया, ब्राज़ील, केन्या में जो है वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित किए जा चुके हैं, लेकिन भारत में नहीं हुआ है अभी। ठीक है, तो यहाँ पर टेंथ का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.